आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ fish masala fry की रेसिपी, जिसे बनाना तो आसान है ही, साथ में ही कम तेल में हम फ़िश को डीप फ्राई भी नहीं करेंगे और बहुत ही टेस्टी फ़िश बनाएंगे, जिसे आप रोटी, राइस या पराठे के साथ खा सकते हैं और बच्चों को भी ये बहुत पसंद आएगा।
तो चलिए आज की बहुत ही मज़ेदार और सुपर टेस्टी रेसिपी शुरू करते हैं।
fish masala या Masala Fish Fry बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच सरसों लिए हैं, आधी बड़ी चम्मच हम इसमें जीरा ले लेंगे, आधी बड़ी चम्मच धनिया ले लेंगे, थोड़ा सा काली मिर्च ले लेंगे, साथ में ही हम आधे इंच अदरक, दो से तीन हरी मिर्च, जितना आप तीखा खाते हैं उसके हिसाब से हरी मिर्च लें और इसके साथ हम इसमें तेरह से चौदह छिली हुई लहसुन की कलियाँ ले लेंगे। अब हम इसमें हल्दी डाल देंगे, तो आधी बड़ी चम्मच हल्दी डाल दें और थोड़ा सा पानी डाल के हम इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें आपको एक ही साथ ऐसे मिक्सर जार में पीस लेनी है और इसके बाद हम चलेंगे फ़िश की तरफ। तो यहाँ पे मैंने 500 ग्राम catla fish लिया है। आप इसमें रोहू या फिर जो फ़िश आप खाते हैं उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ़िश को मैंने पानी से अच्छे से धो लिया है। अब हम इसमें मसाला डालेंगे। तो मसाला में एक छोटी चम्मच आप इसमें लाल मिर्च का पाउडर डाल दें, आधी छोटी चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे, एक छोटी चम्मच या फिर आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल दें, स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और इसके बाद ये जो मसाला पेस्ट हमने बनाया ना वो इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पे फ़िश को अलग से फ्राई नहीं करना है, इसी मसाले से हमें फ़िश को कोट करना है। तो ये देखिए, इसे अच्छे से मिक्स कर दें। फ़िश को ऐसे मिक्स करने के लिए ना हाथों का इस्तेमाल करें, उससे क्या होता है ना फ़िश पे मसालों की कोटिंग जो होती है वो बहुत अच्छे से होती है। आप चाहिए तो इसमें थोड़ा सा नींबू का रस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप चाहिए ना तो इस फ़िश को मैरिनेशन के लिए पंद्रह से बीस मिनट रख सकते हैं या फिर आप इसे तुरंत भी फ्राई कर सकते हैं। तो मैं इसे चलती हूँ तुरंत फ्राई करने के प्रोसेस में। तो इसे फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे सरसों के तेल का इस्तेमाल किया है। सरसों के तेल में machli जो है वो ज़्यादा टेस्टी बनती है, लेकिन अगर आप ये तेल नहीं खाते हैं तो नॉर्मल Cooking oil जो आप इस्तेमाल करते हैं उसी का इस्तेमाल करें। तो अगर आप सरसों का तेल इस्तेमाल करें तो तेल से जब तक धुआं नहीं आने लगे तब तक आपको इंतज़ार करना है। उसके बाद इसमें machli को डालना है। गरम तेल में जब आप फ़िश को डालेंगे तो तेल के छींटे आएंगे, तो आपको ध्यान रखना है कि अगर आपने पहले बनाया है तो आप इसे ऐसे बनाएं, नहीं तो साइड से इसे कवर कर दे पैन को, ताकि तेल के छींटे आपके ऊपर नहीं आए। गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पे मीडियम रखा है और अब हम इसे ऐसे ढक देंगे और पकने देंगे। दो से तीन मिनट तक आप इसे लो मीडियम या मीडियम फ्लेम पे पकने दें और उसके बाद ऐसे पलट दें। तो यहाँ पे ना नॉर्मली हम fish curry बनाते हैं तो क्या करते हैं कि फ़िश में हल्दी, नमक, लहसुन, अदरक का पेस्ट लगा के उसे फ्राई करके निकाल लेते हैं और उसके बाद ये सरसों वाले मसाले की ग्रेवी बनाते हैं या नॉर्मल प्याज टमाटर की। यहाँ पे आपको इसे ऐसे नहीं करना है, बस फ़िश में ही सारे मसाले मिक्स करने हैं और उसके बाद इसे पंद्रह से बीस मिनट तक पका लेना है, यानी तब तक पकाए जब तक कि फ़िश जो है वो अच्छे से पक नहीं जाए। बस बीच बीच में आपको एक दो बार पलटना है इसे। तो यहाँ पे फ़िश हमारी अच्छे से फ्राई हो चुकी है दोनों साइड से, ये देखिए।
तो ये वाली जो फ़िश है ना, वो आप स्टार्टर में खा सकते हैं या फिर रोटी के साथ खा सकते हैं या ट्रैवल में ले जाना है तो ले जा सकते हैं। ये फ़िश ख़राब भी नहीं होता है और खाने में बहुत ही अल्टीमेट लगता है। और इसी फ़िश में अगर आपको करी बनानी है तो आप थोड़ा सा गर्म पानी डाल के इसमें करी बना सकते हैं। तो यहाँ पे आपका जो फ्राइंग प्रोसेस है वो स्किप हो जाएगा और तेल की भी बचत होगी और टेस्टी बहुत ही लगता है। ऐसे नहीं सोचे कि अगर आपने फ़िश को फ्राई नहीं किया है तो उसकी स्मेल आएगी, बिल्कुल नहीं आएगी। तो यहाँ पे गैस को बंद करते हैं और ले चलते हैं इसे सर्व करने के प्रोसेस में। तो इस मसालेदार फ़िश को आप स्टार्टर में सर्व करें या फिर रोटी के साथ खाएं या फिर प्लेन स्टीम राइस के साथ खाएं, सबके साथ ये एकदम ज़बरदस्त जाता है क्योंकि हमने इसमें थोड़े से मसाले ऐड किए हैं और हमने इसे डीप फ्राई नहीं किया है। तो इसका जो सॉफ्टनेस रहे ना वो बरकरार रहेगा। अगर फ़िश को आप डीप फ्राई कर देंगे तो वो ऐसे थोड़ा सा रबर जैसा हो जाता है। तो ये एकदम सॉफ्ट, टेंडर और मसालेदार, बहुत ही फ्लेवरफुल और कितना सिंपल है बनाना, आपने देखा। बस हमने एक मसाला पेस्ट बनाया और बस फ़िश के ऊपर कोट करके इसे हमने पंद्रह मिनट पका लिया। तो है ना आसान रेसिपी। ये वाली फ़िश जो है वो बच्चों को भी बहुत पसंद आती है और आप इसमें बोनलेस फ़िश का इस्तेमाल करेंगे तो बच्चे भी बहुत ही पसंद से खाएंगे। तो आप इस सुपर टेस्टी मसाला फ़िश की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा।